Hello friends, welcome to sonisvision. आज की वीडियो में बहुत पावरफुल इंफॉर्मेशन आपको देने वाला हूं बिजनेस के बारे में। Asset light model ये क्या होता है? देखिए, बिजनेस को ग्रो करना है, पैसा नहीं है, मैन पावर नहीं है, आपको लग रहा है इतना सारा कैपेक्स लेके कहां से आऊं, उसके लिए एक पावरफुल स्ट्रेटेजी देने वाला हूं आज की वीडियो के अंदर कि कैसे आप बिजनेस को ग्रो कर सकते हो asset light business की मदद से। देखिए, asset light business होता क्या है? आपके पास मैन पावर नहीं है, पैसा नहीं है, ऑफिस में इन्वेस्ट करने के लिए इतना पैसा नहीं है, मैन पावर लाने के लिए पैसा नहीं है, तो वहां पे आपको पैसा लगाने की जरूरत भी नहीं है। asset light business यही होता है, पैसा किसी और का, मैन पावर किसी और की, बिजनेस ग्रो किसका करेगा? आपका। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत कमाल की पावरफुल स्ट्रेटेजी दूंगा इसके अंदर, पूरी वीडियो को एंड तक देख के जाना। फ्रेंड्स, आज का टाइम पहले जैसा नहीं रहा। पहले अगर आपको एक जूते की दुकान खोलनी थी तो पहले क्या करते थे, बीस साल पहले आप एक दुकान खरीदते थे मेन बाजार में जाके, या फिर आप उसको रेंट पे लेते थे। उसके बाद जूतों का स्टॉक रखना पड़ता था, कस्टमर आया उसको स्टॉक तो चाहिए ना। उसके बाद एक लड़का रखो सफ, सफाई के लिए, बहुत सारे खर्चे करने पड़ते थे। लेकिन आज के टाइम में क्या हो गया है, एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाओ, उसका एस ई ओ कराओ। ई कॉमर्स वेबसाइट चालीस पचास हज़ार बहुत अच्छी तैयार हो जाती है आज के टाइम में। उसके बाद उसके एस ई ओ के ऊपर खर्च करो। पहले आप जब जूते बेचते थे दुकान खोल के, तब आप अपने शहर के या लोकल एरिया को आप जूते बेच सकते थे, बट आज के टाइम में क्या है, आज आप पूरे इंडिया के अंदर जूता कहीं भी सेल कर सकते हो ई कॉमर्स वेबसाइट की मदद से, और खर्चा भी ज्यादा नहीं है, डेली मेंटेनेंस भी नहीं है। तो फ्रेंड्स, यह है asset light model, कम कैपेक्स के अंदर बड़ा बिजनेस करना। फ्रेंड्स, asset light model का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है? वो होता है नो कैपेक्स। मतलब आपको बिजनेस चालू करना है, एक फैक्ट्री लगानी, तो वहां पे आपका फैक्ट्री का पैसा बच जाता है asset light business model की मदद से। देखिए, जब आपका कैपेक्स बचता है ना, कैपेक्स का मतलब होता है बड़ा कैपिटल इन्वेस्टमेंट। वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट को वर्किंग कैपिटल के अंदर डाल सकते हो और बिजनेस को बहुत तेजी से स्केल कर सकते हो। फ्रेंड्स, अब मैं आपको सबसे पहली स्ट्रेटेजी के बारे में बताऊंगा, वो है फ्रेंचाइजर एंड फ्रेंचाइजी। आप लोगों ने बिजनेस स्टार्ट करा, बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, हर सिटी के अंदर एक्सपेंशन करना चाहते हैं, बट इतना पैसा नहीं कि आप हर सिटी के अंदर जाके, स्टेट के अंदर जाके अपना ऑफिस खुद खोल सको। उस केस के अंदर आप क्या कर सकते हो? उस केस के अंदर आप फ्रेंचाइजी बिजनेस मॉडल डेवलप कर सकते हो। आपने अपना जो ऑफिस है या जो बिजनेस है उस पर बहुत हार्डवर्क करा, उसको बहुत प्रॉफिटेबल करा। अब आप चाहते हो कि दूसरे सिटी के अंदर मुझे ऑफिस खोलना है, तो आपको सिर्फ एक फ्रेंचाइजी ढूंढना है जो आपके बिहाफ पे आपकी कंपनी को वहां रन करेगा और आपको कुछ रॉयल्टी उसकी हर साल मिलती रहेगी। वहां पे पहली चीज, आपको ऑफिस का रेंट नहीं देना, ऑफिस में कोई एम्प्लॉयज की हायरिंग नहीं करनी, कोई ज्यादा बड़ा खर्चा नहीं करना, उल्टा आपको शुरुआत के अंदर एक रॉयल्टी मिल जाएगी। अब उसको बनाना कैसे मॉडल को मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अपना ऑफिस एक सिटी के अंदर चालू करो, या फैक्ट्री या दुकान जो कुछ भी उसको चालू करो। उसके बाद उसको प्रॉफिटेबल करो सबसे पहले दो से तीन साल के लिए। फिर उसके बाद उसके अंदर बनाओ S O P, standard operating process. फिर उसके बाद अपने trademarks, I P Rs, legal documentation, इनको बहुत स्ट्रांग रखो। देखो, ये कुछ चीजें होती है जो बार बार रिपीट होंगी। Let suppose आपके पास एम्प्लॉइज हैं, एस ओ पी बने हुए हैं, तो जो एग्रीमेंट्स आपने अपने एम्प्लॉय के साथ करें, जो एस ओ पी आपने बनाए, जो are and D आपने करी, जो बिजनेस के प्रोसेस में डेवलप करें, वही सेम प्रोसेस, एग्रीमेंट्स, ट्रेडमार्क्स आपका फ्रेंचाइजी यूज करेगा। आप उसको वहां पे खर्चा नहीं करना तो उसका पैसा बच गया, प्लस आप उससे हर साल रॉयल्टी कमाओगे। अगर आपको अभी भी डाउट है ना कि करना कैसे, तो स्क्रीन के ऊपर आपको मेरी टीम का नंबर दिख रहा होगा, इनको फटाफट कॉल करिए, मेरी टीम से बात करिए, ये पूरी चीजें आपको एक्सप्लेन करेंगे डिटेल के अंदर एंड आपको हेल्प आउट करेंगे। अब बात करते हैं दूसरे स्ट्रेटेजी की, लाइसेंसेस इन एंड आउट। अब ये स्ट्रेटेजी क्या होती है? देखिए, आप अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं बट आपके पास पैसा नहीं है फैक्ट्री लगाने का, दूसरी कंट्री के अंदर जाकर बिजनेस सेटअप करने का। इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग are and D करो, रिसर्च करो, उसके बाद उस चीज़ का पेटेंट कराओ, उसके बाद आप दूसरी कंपनीज को इसको लाइसेंस आउट कर दो या इन कर दो। अब ये वर्क कैसे करता है, देखिए मोटू पतलू या बहुत सारे कार्टून्स आपने ऑनलाइन देखे होंगे, डोरेमोन, शिनचैन, ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड के अंदर चल रहे हैं। अब आपको इनको यूज़ करना है अपनी ब्रांड के ऊपर, तो क्या करना है, सिंपली इन कंपनीज के पास जाना है जो इनको ओन करती है, उनको कुछ अमाउंट रॉयल्टी के अंदर देना है, वो आपको लाइसेंस देंगे इनको यूज़ करने का, जो भी आप गुड्स और सर्विस यूज़ कर रहे हो। आज के टाइम में मोटू पतलू बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो मार्केट के अंदर जो बैग होते हैं स्कूल के, बॉटल्स होती है, अगर उनके ऊपर इनकी फोटो लग जाए तो बच्चे जल्दी पिकअप कर लेते हैं। इसलिए ब्रांड्स प्रेफर करती है कि हम ऐसे लाइसेंसेस खरीदें या परचेज करें जो बहुत ज़्यादा मार्केट में फेमस है। देखो, अब मैं आपको एक प्रैक्टिकल केस स्टडी बताता हूँ। गोलगप्पे बनाने में आपका इंटरेस्ट, आपको बहुत अच्छा बनाने आते हैं, बट पूरे देश में बिजनेस करना तो कैसे फैलोगे विदाउट कैपेक्स? क्या करना है, गोलगप्पे बनाने के ऊपर आप are and D करो। अभी are and D क्या होता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। उसके बाद नए कुछ गोलगप्पे के फ्लेवर्स बनाओ, उनको इतना इनोवेट कर दो कि वो बिल्कुल यूनिक हो। उसके बाद किसी भी पेटेंट अटॉर्नी की मदद से जाके आप पेटेंट फाइल करो अपने गोलगप्पों का, उनकी रेसिपी का। अब उससे क्या होगा, जैसे ही आपने पेटेंट फाइल करा आपको उसका पेटेंट मिल गया, उसके बाद आपके अलावा बीस साल तक कोई और उसको यूज नहीं कर सकता। फिर आप किसी इन्वेस्टर के पास जाओ या किसी ऐसे पर्सन के पास जाओ जिसके पास फैक्ट्री है या अच्छा खासा कैपेक्स है, उसको बोलो कि मैं आपको मेरे गोलगप्पे की जो रेसिपी है यूज करने का पेटेंट दूंगा, उसके बदले में मैं आपसे रॉयल्टी लूंगा। अब मार्केटिंग वो करेगा, प्रोडक्शन वो करेगा, सारी चीजें वो करेगा, बैठे बैठे रॉयल्टी कौन खाएगा, वो खाएंगे आप बीस साल तक। यही सेम मॉडल वॉल्ट डिज्नी ने भी अपनाया, उसने बहुत सारे कार्टून्स के कैरेक्टर बना दिए। आज पूरी दुनिया उन कार्टून कैरेक्टर्स को यूज करती है अपने गुड्स और सर्विस को बेचने के लिए। ये स्ट्रेटेजी आप भी अपना सकते हैं। आप एक फोटोग्राफर है तो संदीप महेश्वरी की तरह एक ऑनलाइन वेबसाइट बनाओ। संदीप महेश्वरी ने क्या करा, पैसा कमाने के लिए ऑनलाइन वेबसाइट बनाई, उसके ऊपर बहुत सारी फोटोज लाके अपलोड करती है इंडियंस की। अब जब भी इंडियन ब्रांड्स को इंडियन एडवर्टाइजमेंट करना होता है तो उनको खर्चा नहीं करना है कि हम वापस जाके फोटोशूट कराएं, उस फोटो को यूज करते, अब वो सेम फोटो सौ लोग यूज कर रहे हैं, तो संदीप महेश्वरी की कॉस्टिंग आराम से निकल जाती है। तो ये मेथड आपको फॉलो करना है अपने बिजनेस के अंदर। अगर आपको अभी भी डाउट है ना कि मैं अपने अपने गुड्स एंड सर्विस का लाइसेंसिंग एंड लाइसेंसिंग आउट कैसे करूंगा, पेटेंट क्या होते हैं, कैसे होते हैं, देखो मैंने पेटेंट के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर डिटेल में मैंने बताया कि पेटेंट क्या होते हैं, कैसे मिलते हैं। फिर भी डाउट है, स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, डायरेक्टली हमको कॉल करो, हम आपकी मदद करेंगे।
फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे थर्ड स्ट्रेटेजी के बारे में, वो है आउटसोर्सिंग। अभी आउटसोर्सिंग क्या होता है? Let suppose आपने बहुत ज्यादा आर एन डी करी, एस ओ पी बना लिए, प्रोसेस बना लिए, अब आपके पास ऐसी इंफॉर्मेशन है जिससे आप जो प्रोडक्ट है उसको इजीली डेवलप कर सकते हो, तो खुद करने की जरूरत नहीं है। जब आपके पास सब कुछ रेडी है ना, आप किसी दूसरी कंट्री के अंदर जाओ जो बहुत ज़्यादा चीप है, जैसे यू एस करता है। यू एस के अंदर एप्पल क्या करता है, इस समय एप्पल अपना फ़ोन खुद नहीं बनाता, एप्पल अपना पैसा खर्च करता है डिजाइनिंग के अंदर, इनोवेशन के अंदर, पेटेंट्स के ऊपर। एप्पल के पास इस समय बहुत सारे पेटेंट्स है। एप्पल अपना फ़ोन किसी और कंपनी से बनाता है चाइना के अंदर, वो कंपनी एप्पल को सेम फ़ोन बना के देती है जो एप्पल चाहता है। सब स्पेसिफिकेशन, डिजाइन, पेटेंट्स उस कंपनी को दे दिए जाते हैं। अब पैसा किसका लगा फैक्ट्री डालने में? सामने वाली कंपनी का। एप्पल सिर्फ यू एस के अंदर बैठा बैठा रॉयल्टी खाता है। आज एप्पल इतना फेमस क्यों है? क्यों बाकी फोन इतने फेमस नहीं हो पाए? देखिए, बाकी फोन्स इतने फेमस इसलिए नहीं हो पाए एंड इतने एक्सपेंसिव इसलिए नहीं हो पाए क्योंकि एप्पल सारा पैसा खर्च करता है पेटेंट्स के ऊपर, आर एन डी के ऊपर, डिजाइन के ऊपर। वो छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखता है। अब ऐसा कर क्यों पाता है? बाकी कंपनीज क्यों नहीं कर पा रही? वो इसलिए नहीं कर पा रही क्योंकि एप्पल का फोकस सिर्फ पेटेंट्स के ऊपर है, आर एन डी के ऊपर है, डिजाइन के ऊपर, इनोवेशन के ऊपर है। प्रोडक्शन के ऊपर एप्पल अपना दिमाग नहीं लगाता है, एप्पल उस चीज को आउटसोर्स कर देता है, जिसकी वजह से वो बहुत तेजी से ग्रो हो पाया। देखिए, लॉकडाउन के अंदर मेरे कई ऐसे क्लाइंट थे जिनको मैंने एडवाइस करा, अगर आप अपना ऑफिस अभी ऑनलाइन लेके जा रहे हो तो हायरिंग करनी है तो हर किसी को लैपटॉप दिलाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन रिक्वायरमेंट्स डालो, वहां पे उनको बोलो कि आपको अपना खुद का लैपटॉप यूज करना है, खाली वो अपने लैपटॉप में आपका काम करेंगे, तो आपका लैपटॉप का पैसा बचा, ऑफिस का रेंट बचा, लाइट बची, पानी बचा, सब कुछ बचा, तो आपका मेजर कैपेक्स यहाँ पे बच गया। अगर आप कोई वेबसाइट बनाना चाहते हो, अपनी वेबसाइट का एस ई ओ करना चाहते हो तो उसको आउटसोर्स कर दो। ऐसी चीजों को आउटसोर्स करो जहां पे आपकी एक्सपर्टीज नहीं हो, आपको लगता है कि मेरा बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूम हो जाएगा, फिर प्रोडक्शन हो सकता है, वेबसाइट डेवलपमेंट हो सकती है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हो सकती है, आर एन डी हो सकती है, रिसर्च हो सकती है। जो आपको लगे कि इसमें मेरा बहुत ज्यादा टाइम जा रहा है, एक्सपर्टीज नहीं है मेरी इसके अंदर, तो मैं इसको आउटसोर्स कर देता हूँ। बट एक चीज का ध्यान रखना, जब आप आउटसोर्स करो ना तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट्स करना सामने वाली कंपनी से या सामने वाले पर्सन से। अल्टीमेटली क्या होता है, आपने उसको आउटसोर्स तो कर दिया बट वो क्वालिटी नहीं निकल पाई जो आपने उसको पैसा दिया जिस चीज का, तो वहां पर डिस्प्यूट्स पैदा होंगे। इसलिए वर्कशीट देना, स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट्स बनाना, फिर एंड के अंदर कि जब आप दोनों के बीच में एग्रीमेंट टूटेगा या डिस्प्यूट्स होंगे तो कैसे उसको रिजॉल्व करा जाएगा, ये चीज भी लिखना बहुत जरूरी है। अगर आपको अभी भी डाउट है कि कैसे एग्रीमेंट्स बनेंगे, कौन कौन से एग्रीमेंट्स बनेंगे, कैसे वर्कशीट बनानी है, तो ये स्क्रीन पे वापस नंबर आप लोगों को दिख रहा है, इस नंबर पे फटाफट कॉल करो, मेरी टीम से डिस्कस करो, एक बार उनसे बात करो, वो आपको मदद करेंगे, बताएंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आप लोगों को जरूरत है। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे चौथी स्ट्रेटेजी के बारे में। अब ये क्या है? यह है कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन करके आप कैसे ग्रो कर सकते हो। देखो, आपको बिजनेस ग्रो करना है, क्लाइंट चाहिए, कस्टमर चाहिए, तो आप किसी के साथ कोलैबोरेशन कर लो। ऐसे किसी के पास जाओ जिसके पास ऑलरेडी कस्टमर्स हो आपके जैसे, जैसे कस्टमर्स और क्लाइंट्स आप पकड़ने चाहते हो उसके पास भी वही सेम कस्टमर एंड क्लाइंट्स हो। अब वो कैसे, सामने वाला जूते बेचता है और आप मुझे बेचते हो, तो जूते वाले के पास जाओ, उसको बोलो भाई देख जो जूते लेने आएगा मुझे तो लेगा ही लेगा, तो आपने उसके कस्टमर को भी अपना कस्टमर बना लिया, प्लस जिसने आपको कस्टमर दिया उसको आपने कुछ रेफरल अमाउंट दे दिया।
अब ये स्ट्रेटेजी मैं आपको और डीप के अंदर बताता हूँ कैसे ग्रो करा जाता है। देखो, बिजनेस करना है, पैसे नहीं है कि नहीं पता कि कैसे ग्रो होगा, तो बहुत सिंपल है। आपको वेबसाइट बनवानी है तो किसी वेबसाइट डेवलपर के पास जाओ, उनको बोलो कि सर मुझे वेबसाइट बनवानी है बट आज मेरे पास एक लाख दो लाख रुपए नहीं है। उनसे डील करो, उनको बोलो कि सर आप वेबसाइट मुझे आज फ्री में बना के दो, जो मेरी इनकम होगी उसका इतना परसेंटेज मैं आपको दूंगा एंड इतने टाइम में आपका पैसा रिकवर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप जब भी किसी के साथ कोलैबोरेशन करो ना तो डिटेल्स के अंदर सारी चीजें लिखवाना, आप दोनों के बीच में टर्म्स एंड कंडीशन बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। पॉइंट बताता हूं क्यों। आप आज कोलैबोरेशन के अंदर सामने वालों को पैसा थोड़ा ना देते हो, आप तो एक फ्यूचर का बेनिफिट दिखाते हो कि फ्यूचर में मेरे साथ कोलैबोरेशन करके इतना सारा बेनिफिट आपको फ्यूचर के अंदर मिलेगा। अब प्रॉब्लम क्या होती है, let suppose सामने वाले ने बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन कर ली बिल्ड आपसे, बट आपकी इतनी थी नहीं, आपकी तो बहुत कम थी और दूसरे वाले की बहुत ज्यादा थी। वहां पे होंगे आप दोनों के बीच में डिस्प्यूट कि वो बोलेगा अरे भाई मैंने तेरे को फ्री में इतनी सारी सर्विस दी थी, अब मेरे को इतना पैसा इतना रिटर्न आया नहीं जितना मैंने एक्सपेक्टेशन रखा था, तो वहां जाके दोनों में डिस्प्यूट्स होगा एंड आपका धंधा वहीं बंद हो जाएगा। इसलिए एग्रीमेंट्स को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग रखना, चाहे वो फिर एन डी ए हो, नॉन कंपीटिंग हो, जो भी क्लॉज हो, हर चीज को शुरुआत के अंदर अच्छे से टर्म्स एंड कंडीशन को रीड करके ही साइन करना। फ्रेंड्स, अब बात करेंगे पांचवी स्ट्रेटेजी के बारे में। Let suppose आपको एक ऑफिस चालू करना है बट आप लोगों के पास इतना पैसा नहीं है कि मैं इतना प्रीमियम जगह पे जाके रेंट दूं एंड वहां पे अपना ऑफिस चालू करूं, बट आपको ये भी पता है कि मुझे इतने सारा स्पेस की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो वहां पे आप कुछ लोगों के साथ मिलकर उस ऑफिस का रेंट शेयर कर सकते हैं। को वर्किंग स्पेस बोलते हैं इसको। इंडिया में एक्चुअली में को वर्किंग स्पेस इस समय बहुत ज्यादा पॉपुलर है। इनोवेटेड, we work, ये कुछ को वर्किंग स्पेस है जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। यहाँ पे आपको सिर्फ एक सीट का पैसा देना है, common washroom, common pantry, common peon, common stationery, सब कुछ कॉमन, प्रिंटर भी कॉमन रहता है यहाँ पे। सिर्फ आपको पैसा पे करना है जिस कुर्सी के ऊपर आप बैठ रहे हो। आप ये नहीं चाहते हो आपके लोकेशन पे अवेलेबल नहीं है, तो आप तीन चार जने मिलके आपस में एक अच्छा ऑफिस, बड़ा ऑफिस ले सकते हो। वहां पे पियोन का खर्चा शेयर हो जाएगा, स्टेशनरी का खर्चा शेयर हो जाएगा, लाइटिंग एक्सपेंस, सब कुछ शेयर हो जाएंगे आपस में सबके अंदर। उससे फायदा क्या, आपको कम कॉस्टिंग के ऊपर अच्छी लोकेशन पर ऑफिस मिल जाएगा। Let suppose आपको एक फैक्ट्री डालनी है, तो फैक्ट्री खुद को लगानी है पांच करोड़ की, जमीन लेना, फैक्ट्री का स्ट्रक्चर खड़ा करना बहुत महंगा है। देखो किसी एक फैक्ट्री वाले को देखो जो बारह घंटे ऑपरेट करती है, फिर उसको बोलो देख बारह घंटे तेरी फैक्ट्री चलती है, बाकी बारह घंटे इसको मुझे लेंट आउट कर दे, जो गुड्स एंड प्रोडक्शन मुझे करना है। Let suppose आपको ईंट बनानी है, ईंट का बिजनेस करना है, तो पांच करोड़ लगते हैं ईंट की फैक्ट्री डालने में। उससे बेटर है आप किसी ईंट की फैक्ट्री वाले के पास जाओ, उसको बोलो जो मार्केट में रेट दे रहा है ना मैं ईंट का, उससे मुझे कम रेट पे चाहिए, वहां पे आपका पांच करोड़ बचा, आप उसके लिए सेल्स ला के दो उसको, एंड आप उसको बोलो कस्टमर की इन्फॉर्मेशन मैं शेयर नहीं करूंगा, खाली इस रेट पे मुझे तो ईंट देना, बाकी मैं जानूं कि मैं ईंट का क्या करता हूं। उससे आपको ईंट की फैक्ट्री के अंदर पांच करोड़ नहीं डालने पड़े, आपका सारा खर्चा बच गया। इससे आपका वर्किंग फ्लो और जो वर्किंग कैश फ्लो है ना वो बहुत ज्यादा आपकी जेब में बच जाता है, जिससे आप बिजनेस को स्केल कर सकते हो, मार्केटिंग कर सकते हो, अच्छी जगह ऑफिस डाल सकते हो। सो आप एक फैक्ट्री की जगह दस फैक्ट्री डालो ना, दस की जगह सौ डालो, स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट रखो फैक्ट्री वाले से। देखो आप अगर आप कोवर्किंग स्पेस में जा रहे हो या कोवर्किंग स्पेस क्रिएट भी कर रहे हो ना, जो आपके पार्टनर्स हैं जो आपके साथ बैठेंगे रेंट के अंदर, उससे एग्रीमेंट स्ट्रॉन्ग रखना कि ऐसा ना हो आप ही ऑफिस का रेंट पे कर रहे हो और बाकी मजे कर रहा हूँ। वहां पे आपको स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट्स रखने, अच्छे लोगों के साथ ही आपको ये चीजें शेयर करनी है, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है फ्यूचर के अंदर। फैक्ट्री भी डाल रहे हो ना तो पहले सामने वाले की क्रेडिट की वर्थ को देख लो, कहीं चोर तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि पूरे मार्केट में लोगों का पैसा खा के बैठा हुआ है, या जो गुड्स ये प्रोड्यूस करता है वो क्वालिटी नहीं है। ये चीज़ों को चेक करने के बाद ही आप सामने वाले से एग्रीमेंट करना, उसके बाद उनको स्टैंडर्ड देना कि मुझे इस क्वालिटी की शर्ट चाहिए तो चाहिए, इस क्वालिटी का कोट चाहिए तो चाहिए, इस क्वालिटी की ईंट चाहिए तो चाहिए, इस क्वालिटी की टाइल्स चाहिए तो चाहिए, वही क्वालिटी में मैं वर्क करूंगा, उस क्वालिटी के बिना मैं वर्क नहीं करूंगा। जिसे सामने वाले को भी क्लियर हो कि इस क्वालिटी का ही गुड्स और सर्विस आपको देनी है, जिससे आप एक फैक्ट्री से सौ फैक्ट्री तक इजीली एक्सपेंशन कर सकते हो। आपको हर फैक्ट्री थोड़ा ना खुद डालनी है, हर फैक्ट्री में पांच करोड़ डालने बैठ गए तो हो गए पांच सौ करोड़। अब तो आपको सिर्फ सेल्स सोचनी, जितनी ज्यादा सेल्स उतनी ज्यादा फैक्ट्री पे आप जाओ, एग्रीमेंट्स करो, कोलैबोरेशन करो एंड आगे बढ़ जाओ। बस एक चीज का ध्यान रखना, एग्रीमेंट्स हमेशा स्ट्रांग रखना जिससे कोई डिस्प्यूट ना हो। सो फ्रेंड्स, ये थी पांच पावरफुल स्ट्रेटेजी जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको दी है। हम आपके लिए ऐसी स्ट्रेटेजी लेकर आते रहते हैं कि जिससे आप अपने बिजनेस को ग्रो कर पाए। एक स्टार्टअप है तो उसको बड़ी कंपनी बनने में टाइम नहीं लगता अगर उसको राइट स्ट्रेटेजी पता है एंड कैसे एग्जीक्यूट करना है। इस वीडियो में जो मैंने पांच चीजें बताई हैं उनको नोट डाउन कर लो। फिर भी डाउट है, समझ में नहीं आए तो टीम का नंबर दे रखा है, आप उनको एक बार कॉल करो, वो आपको हेल्प करेंगे, मदद करेंगे एंड आपको सारी चीज एक्सप्लेन करेंगे। आप लोग हमको हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे आके फॉलो कर सकते हो। हम डेली इंस्टाग्राम के ऊपर अपडेट्स डालते हैं किस स्टार्टअप ने फंडिंग उठाई है, कैसे स्टार्टअप ग्रो हो रहे हैं, उनके एग्जीक्यूशन स्ट्रेटेजी के बारे में। उसके बाद आप हमें हमारे लिंक्डइन पेज पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं, वहां हम बहुत सारा वैल्यूएबल कॉन्टेंट डालते हैं जो आपको डेफिनेटली रीड आउट एक बार तो करना ही चाहिए। सो, इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो, जिससे जैसे हम नई वीडियो लेकर आए आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आपने इस वीडियो को यहां तक देखा उसके लिए thank you.